Morning friends, welcome back to daily GS analysis. इससे पहले हम लोगों ने UP PCS prelims 2023 के लिए तीन प्रश्न पत्रों को हल कर लिया है। ये आगे का चौथा प्रश्न पत्र है और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सभी प्रश्न कहीं ना कहीं उपयोगी सिद्ध होंगे। सो आइए बिना देर किए आज के प्रश्नों को देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर दिया हुआ, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अनुसार एक उम्मीदवार अधिकतम दो निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ सकता है? According to which act a candidate can contest from maximum of two constituencies. Option A है जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, ऑप्शन बी है जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, ऑप्शन सी है जन प्रतिनिधित्व संशोधन अधिनियम 1996 या ऑप्शन डी है जन प्रतिनिधित्व संशोधन अधिनियम 2010। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951। आपको याद होगा हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने आम अथवा विधानसभा चुनावों में उम्मीदवारों को एक से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ने से प्रतिबंधित करने की, की एक याचिका जो थी उसको खारिज कर दिया है और इसे संसदीय संप्रभुता और राजनीतिक लोकतंत्र का मामला बताया है। अगला प्रश्न है, भारत प्रवाह इंडिया अलोंग इट्स शोर्स पहल शुरू की गई थी। ऑप्शन ए है नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन बी है रक्षा मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन सी है विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा या ऑप्शन डी है पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय द्वारा। सो भारत प्रवाह India along its shores initiative was launched by, आपको बताना है किस मंत्रालय या किस जो है विभाग ने इसको शुरू किया है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन डी, यानी कि पतन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय द्वारा। पतन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने राष्ट्रव्यापी कार्यक्रमों की श्रृंखला के माध्यम से दैनिक जीवन में नदियों, बंदरगाहों और नौवहन के महत्व तथा कल्पना को उजागर करने के लिए भारत प्रवाह भारत अपने तटों के साथ यानी कि भारत प्रवाह इंडिया अलोंग इट्स शोर्स पहल शुरू की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन्हें भारत का नया औषधि महानियंत्रक नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है doctor V G Somani, option B है doctor Rubina Bose, option C है श्री ए के प्रधान या ऑप्शन डी है राजीव रघुवंशी। तो आपको बताना है कि भारत के नए drug controller general of India कौन बने हैं। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी कि राजीव रघुवंशी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग national commission for scheduled tribes के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं? पहला कथन है, इसकी स्थापना वर्ष 2005 में की गई थी। दूसरा कथन है, संविधान के अनुच्छेद 338 ए के प्रावधान राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित हैं। सो आपको बताना है दोनों में से कौन सा कथन सही है। इसके ऑप्शन है केवल एक, एक और दो दोनों, केवल दो और ना तो एक और ना ही दो। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि केवल दो। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, जिसको जो है हम लोग एन सी एस टी भी कहते हैं, इसकी स्थापना वर्ष 2004 में अनुच्छेद 338 में संशोधन कर और उन एटी नाइन्थवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के माध्यम से संविधान में एक नया अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए सम्मिलित कर दी गई थी और इसीलिए यह एक संवैधानिक निकाय है। इस संशोधन द्वारा पूर्ववर्ती राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजाति आयोग के दो निम्नलिखित अलग-अलग आयोगों द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का उद्देश्य क्या है? एन सी एस टी का संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए के तहत वर्तमान में प्रभावी किसी कानून अथवा सरकार के किसी अन्य आदेश के अंतर्गत अनुसूचित जनजाति को प्रदान किए गए विभिन्न सुरक्षा उपायों के कार्यान्वयन की निगरानी का अधिकार दिया गया है। सो एन सी एस टी यह आकलन करने के लिए भी अधिकृत है कि ये सुरक्षा उपाय कितनी अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। ठीक है जी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट गैर सरकारी संगठन एनजीओ यानी कि प्रथम द्वारा जारी की जाती है? तो जो एनजीओ प्रथम नाम की जो एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, वो कौन सी रिपोर्ट जारी करती है? ऑप्शन ए है अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण, ऑप्शन बी है शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट, ऑप्शन सी है शिक्षा की स्थिति रिपोर्ट, या ऑप्शन डी है भारत की शिक्षा प्रणाली रिपोर्ट। सो पांचवे का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट को जो है एक एनजीओ है जिसका नाम प्रथम है वो जारी करता है। अगला प्रश्न है, मल्टी सुपर स्पेशलिटी मिलिट्री अस्पताल किस शहर में बनाया जाएगा? ये क्वेश्चन बार-बार रिपीट हो रहा है तो आपको इसको अच्छे से याद कर लेना है। इसका ऑप्शन है मेरठ, लखनऊ, गोरखपुर और डी है एक तथा बी दोनों। सो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा, देखिए पहले तो ये लखनऊ में बनाया जा रहा है और मेरठ में भी प्रस्तावित किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने शिकायत अपील समिति पोर्टल लॉन्च किया है? सो ग्रीवेंस अपील कमेटी जो है कौन से जो है मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है आपको बताना है। ऑप्शन ए है सूचना और प्रसारण मंत्रालय, ऑप्शन बी है वित्त मंत्रालय, ऑप्शन सी है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, या ऑप्शन डी है रक्षा मंत्रालय। सो, किस मिनिस्ट्री ने जो है ग्रीवेंस एंड अपीलेट कमेटी का जो है अनावरण किया है या लॉन्च किया आपको बताना है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है आपका ऑप्शन सी, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, Government e market place G E M की शुरुआत किया गया था। ऑप्शन ए है उपभोक्ता मामले मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन बी है कृषि और कल्याण किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन सी है वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा, या ऑप्शन डी है ए तथा बी दोनों। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वह है ऑप्शन सी, यानी कि वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा जो है इसे लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, इसको आप निशान लगा देते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? तो आपको बताना है जो चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया है 26 जनवरी 2023 को, इसके मुख्य अतिथि कौन थे? ऑप्शन ए है Abdel Fattah al Sisi, option B है Jair Messias Bolsonaro, option C है सिरिल रामाफोसा, या ऑप्शन डी है हालिमा याकूब। सो आपको पता होगा इजिप्ट के प्रेसिडेंट इस बार आए थे अब्देल फतेह अल सीसी। अगला प्रश्न है, इंडो इजराइल ट्रामा कोर्स कहाँ आयोजित किया गया? So where was the Indo Israel trauma course organised? Option A है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय trauma centre Varanasi, option B है Indian hospital and trauma centre Ghaziabad, option C है city hospital and trauma centre Baghpat, या ऑप्शन डी है King George medical university and trauma centre Lucknow. So आपको बताना है कि ये कहाँ पर जो है इंडो इजराइल ट्रामा कोर्स आयोजित किया गया है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि बनारस में। तो ये बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो है यहाँ पे जो है Indo Israel trauma centre course आयोजित किया गया है। अगला प्रश्न है, आर्य महिला समाज की स्थापना की गई थी। आपको बताना है आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी। ऑप्शन ए है मेहरबाई टाटा द्वारा, ऑप्शन बी है मार्गरेट कजिन्स द्वारा, ऑप्शन सी है पंडिता रमाबाई सरस्वती द्वारा, या ऑप्शन डी है सरला देवी चौधरानी द्वारा। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन सी पंडिता रमाबाई सरस्वती द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न है, क्रॉनी कैपिटलिज्म इंडेक्स प्रकाशित किया गया था। ऑप्शन ए है द इकोनॉमिस्ट द्वारा, ऑप्शन बी है फाइनेंशियल टाइम्स द्वारा, ऑप्शन सी है रॉयटर्स द्वारा, या ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि क्रॉनी कैपिटलिज्म इंडेक्स किसके द्वारा जो है लॉन्च किया गया था। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए द इकोनॉमिस्ट द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न है, सुजाक है एक प्रकार का। आपको बताना है सुजाक क्या है, जिसको गोनोरिया भी कहते हैं। एक पक्षी है, रोग है, सांप है या मानव अंग है, आपको बताना है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी एक रोग है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश ने निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ विद्युत बैंकिंग के लिए समझौता किया है? ऑप्शन ए है जम्मू और कश्मीर, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी है हिमाचल प्रदेश, या ऑप्शन डी है ए तथा बी दोनों, यानी जम्मू कश्मीर और तमिलनाडु दोनों। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि ए तथा बी दोनों। तो जम्मू कश्मीर और तमिलनाडु के साथ जो है उत्तर प्रदेश ने विद्युत बैंकिंग के लिए समझौता किया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में विश्व का पहला 200 मीटर लंबा बैम्बू क्रैश बैरियर बाहुबली स्थापित किया गया है? ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है असम या ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। सो, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, प्राथमिक कृषि ऋण समिति यानी कि जो है प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज़ के संबंध में निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसका नेतृत्व जो है सरकारी बैंक द्वारा किया जाता है, सहकारी बैंक द्वारा किया जाता है। दूसरा है, यह किसानों को अल्पकालिक और मध्यम अवधि के लिए ऋण प्रदान करता है। तीसरा है, पहले प्राथमिक कृषि ऋण समिति का निर्माण वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में किया गया था। और चौथा कथन है, पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इसका कवरेज सबसे अधिक है। तो आपको बताना है प्राथमिक कृषि ऋण समितियों के बारे में कौन सा कथन सही है या कौन से कथन सही है। ऑप्शन ए है केवल एक तथा दो, ऑप्शन बी है दो तथा तीन, ऑप्शन सी है तीन तथा चार या ऑप्शन डी है एक तथा चार। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि एक तथा दो दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए अपना केंद्र सी फोर आई आर स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से किस शहर का चयन किया है? सो आपको पता होगा centre for the fourth industrial revolution, विश्व आर्थिक मंच जो है इन्होंने स्थापित करने के लिए चौथी क्रांति औद्योगिक क्रांति करना चाहते हैं ये लोग। तो इन लोगों ने अपना शहर किसे चुना है जहाँ से ये शुरुआत की जाए? ऑप्शन ए है बेंगलुरु, ऑप्शन बी है नई दिल्ली, ऑप्शन सी है हैदराबाद या ऑप्शन डी है अहमदाबाद। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी हैदराबाद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य की तर्ज पर उत्तर प्रदेश में कृषि सर्वेक्षण किया जाएगा? ऑप्शन ए है कर्नाटका, ऑप्शन बी है गुजरात, ऑप्शन सी है ओडिशा या ऑप्शन डी है तमिलनाडु। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए कर्नाटका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय नौसेना के जहाज ने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास कटलैस एक्सप्रेस 2023 में भाग लिया? सो आपको बताना है वो कौन सा जो है नौसेना का जहाज है जिसने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास या कटलैस एक्सप्रेस 2023 में हिस्सा लिया है। I N S Trikand, I N S Vela, I N S Talwar या I N S Shivalik. वो कौन सा भारतीय नौसैनिक जहाज है जिसने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास में हिस्सा लिया है? इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए I N S Trikand. अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए इनमें से कौन सा सही है या कौन से सही है। पहला कथन है, यह लघु व्यवसाय उद्यमों के लिए पाँच लाख तक का संपार्श्विक मुक्त स्थापित ऋण प्रदान करता है।
सो पहला कथन क्या था कि it provides collateral free institutional loans up to 5 lakh for small business enterprises. And दूसरा है गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को एन बी एफ सीज को ऋण देने वाली सदस्य संस्थाओं को बाहर रखा गया है। सो नीचे दिए गए कूट में से आपको सही उत्तर का चयन करना है। पहला ऑप्शन है केवल एक सही, दूसरा है एक तथा दो दोनों, तीसरा है केवल दो और चौथा है ना तो एक और ना ही दो। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी, ना तो एक और ना ही दो। अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ द्वारा शुरू की गई व्यापक योजना रिप्लेस संबंधित है। ऑप्शन ए है ट्रांस फैटी एसिड से, ऑप्शन बी है रोगाणुरोधी प्रतिरोध से, ऑप्शन सी है वायु प्रदूषण से, या ऑप्शन डी है कोविड नाइन्टीन महामारी से। So the World Health Organization launched a comprehensive plan replace. It is related to trans fatty acid, antimicrobial resistance, air pollution और कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option A trans fatty acid से। अगला प्रश्न है, अपशिष्ट से कोयला निर्मित करने वाले भारत के पहले संयंत्र का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? India's first plant to make coal from waste is under construction in which state, which city? Option A है कानपुर, वाराणसी, मेरठ और इटावा। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी वाराणसी। अगला प्रश्न है F R I N G E X twenty three, जिसे जो है फ्रिंजेक्स ट्वेंटी थ्री कहा जाता है, भारत और किस देश के साथ पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो ये पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास होने वाला है, आपको याद रखना है। तो ये जो है इंडिया और फ्रांस के बीच होने वाला है फ्रिंजेक्स ट्वेंटी थ्री। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। एक तरफ जो है आपका जो है डिजिटल पहल दिया गया है और दूसरी ओर जो है संबंध क्षेत्र दिए गए हैं। सबसे पहला है भाषिणी, उसके बाद है जेनेसिस, उसके बाद है मेरी पहचान और उसके बाद है मेघराज। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्टली मैच किया गया है यहाँ पर। ऑप्शन ए है फोर वन टू थ्री या ऑप्शन बी है टू थ्री फोर वन। आपको करेक्टली कौन सा मैच इसमें लग रहा है आपको बताना पड़ेगा। सो डिजिटल इंडिया भाषिणी जो है ये एक जो है कह सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है पहले का दूसरा। ठीक है जी, ये एक जो है भाषिणी यानी कि अनुवादक प्लेटफॉर्म है। फिर उसके बाद जो है दूसरे का तीसरा यानी कि जेनेसिस जो है स्टार्टअप प्लेटफॉर्म है। उसके बाद जो है तीसरे का तीसरा हो जाएगा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का चौथा, मेरी पहचान एक नागरिक लॉगिन, और मेघराज क्या है, क्लाउड कंप्यूटिंग है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न है, भारत ओएस के द्वारा विकसित एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। भारत ओएस किसके द्वारा विकसित किया गया है? एक जो मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम आपने सुना होगा, हाल ही में भारत में लॉन्च हुआ है। ऑप्शन ए है आईआईटी बॉम्बे, ऑप्शन बी है आईआईटी दिल्ली, ऑप्शन सी है आईआईटी रुड़की या ऑप्शन डी है आईआईटी मद्रास। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आईआईटी मद्रास, यानी कि option D is the correct answer. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से देश में अधिकतम बिजली उपभोक्ता वाला राज्य बन गया है? सो कौन सा राज्य है जो सबसे अधिक बिजली का इस्तेमाल कर रहा है देश में? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी है केरल या ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। अट्टुकल पोंगल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? आपको बताना है कि अट्टुकल पोंगल फेस्टिवल जो है वो कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शन ए है कर्नाटक, ऑप्शन बी है आपका आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है तमिलनाडु या ऑप्शन डी है केरल। तो आपको बताना है अट्टुकल पोंगल किस राज्य में मनाया जाता है। करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी यानी कि केरल। अगला प्रश्न है, कौन सा देश वर्ष 2022 में प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्त करता है? सो आपको बताना है which country was the largest recipient of the remittances in 2022। इस क्वेश्चन के ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए चीन, ऑप्शन बी है इंडोनेशिया, ऑप्शन सी है भारत या ऑप्शन डी है कनाडा। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन सी भारत। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने Doppler weather radar D W R system का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन defence research development organisation D R D O द्वारा, ऑप्शन बी है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा Indian space research organisation ISRO द्वारा, ऑप्शन सी है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस या ऑप्शन डी है पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन सी यानी कि पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा। अगला प्रश्न है, खेल सांसद खेल महाकुंभ 2022-2023 का दूसरा चरण निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया गया था? ऑप्शन ए है प्रयागराज, ऑप्शन बी है वाराणसी, ऑप्शन सी है बस्ती और ऑप्शन डी है गोरखपुर। तो आपको बताना है कि सांसद खेल महाकुंभ 2022-2023 जो है कहाँ पर जो है इसका दूसरा चरण आयोजित किया गया था। इस प्रश्न का जो सही उत्तर रहेगा वो है ऑप्शन सी यानी कि आपके बस्ती में। अगला प्रश्न है, क्वाड लीडर्स समिति 2023 की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? सो आपको बताना है the Quad leaders summit 2023 will be hosted by which country. Option A है भारत, ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी है जापान या ऑप्शन डी है यूएसए।
सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया द्वारा। अगला प्रश्न है, केंद्रीय बजट 2023-2024 के अनुसार नई कर व्यवस्था में छूट की सीमा को बढ़ा दिया गया है और कितना बढ़ाया गया आपको बताना है। ऑप्शन ए है सात लाख, ऑप्शन बी है आठ लाख, ऑप्शन सी है छः लाख या ऑप्शन डी है नौ लाख। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए सात लाख। अगला प्रश्न है, न्यूरोमॉर्फिक कंप्यूटिंग विकसित किया गया है। ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू उन्नत वैज्ञानिक शोध केंद्र द्वारा, ऑप्शन बी है Tata Institute of Fundamental Research द्वारा, ऑप्शन सी है भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान द्वारा या ऑप्शन डी है उन्नत कंप्यूटिंग विकास केंद्र द्वारा। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू उन्नत वैज्ञानिक शोध केंद्र द्वारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने कालिंजर किले का निर्माण किया था? ऑप्शन ए है सोलंकी वंश, ऑप्शन बी है चंदेल वंश, ऑप्शन सी है सातवाहन वंश या ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी चंदेल वंश द्वारा। अगला प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अवलोकन के अनुसार उत्तराखंड के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा या कौन से जिले में देश में सबसे अधिक भूस्खलन प्रवण जिला है? ऑप्शन ए है रुद्रप्रयाग, ऑप्शन बी है टिहरी गढ़वाल, ऑप्शन सी है चमोली या ऑप्शन डी है ए तथा बी दोनों सही है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन डी यानी कि ए तथा दो रुद्रप्रयाग और टिहरी गढ़वाल दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, भारत के कृषि निर्यातक के संबंध संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? कथन एक है, इसमें चावल और चीनी दो मुख्य योगदान करता है। कथन दूसरा है, यह वर्ष 2015-16 से 2021-22 तक लगातार बढ़ रहा है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए यानी कि केवल एक सही है। यह जो है चावल और चीनी के दो मुख्य योगदान करता है। अगला प्रश्न है, सांख्य सागर झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है त्रिपुरा, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है गुजरात या ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी यानी कि मध्य प्रदेश। सांख्य सागर झील जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? ऑप्शन ए है स्वामी विवेकानंद, ऑप्शन बी है ईश्वरचंद विद्यासागर, ऑप्शन सी है दयानंद सरस्वती या ऑप्शन डी है रविन्द्रनाथ टैगोर। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी यानी कि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, स्क्रब टाइफस एक जानलेवा संक्रमण है तथा यह डैश के कारण होता है। ऑप्शन ए है जीवाणु, ऑप्शन बी है विषाणु, ऑप्शन सी है प्रोटोजोआ या ऑप्शन डी है कवक। सो Scrub typhus is a life threatening infection and it is caused by bacteria, यानी कि ये जीवाणुओं के वजह से होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास भारत और फ्रांस के मध्य हुआ है? आपको बताना है वो कौन सा अभ्यास है जो अभी भारत और फ्रांस के बीच हो रहा है। ऑप्शन ए है शक्ति, ऑप्शन बी है वरुण, ऑप्शन सी है गरुण, या ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं, या उपयुक्त में से सभी। सो, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर ये है उपरोक्त सभी, यानी कि शक्ति, वरुण, गरुण, ये सभी भारत और फ्रांस के बीच होने वाले युद्धाभ्यास हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय सेना द्वारा ऑप्स अलर्ट अभ्यास आयोजित किया गया है? ऑप्शन ए है सीमा सुरक्षा बल, ऑप्शन बी है असम राइफल्स, ऑप्शन सी है रेलवे सुरक्षा बल, या ऑप्शन डी है भारत तिब्बत सीमा police. So ops alert exercise was conducted by which of the following Indian forces? Border security forces, Assam rifles, railway protection forces और इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा that is border security forces, forces सीमा सुरक्षा बल के जरिए जो है ऑप्स अलर्ट एक्सरसाइज जो है कंडक्ट की गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ हाथी रिजर्व दिए गए हैं और दूसरी तरफ राज्य दिया गया है। सो सबसे पहला जो दिया है यह है बादल खोल तमोर पिंगला छत्तीसगढ़ में, दूसरा है सिंहभूम झारखंड, तीसरा है सिंगफन नागालैंड और चौथा है मयूर झरना ओडिशा। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। सो, इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी मयूर झरना ओडिशा, जो कि सही करेक्टली मैच नहीं किया हुआ है। बादल खोल तमोर पिंगला जो है छत्तीसगढ़ में है, सिंहभूम जो है झारखंड में है, सिंगफन नागालैंड में है, मयूर झरना पश्चिम बंगाल में है और लेमरू जो है वो छत्तीसगढ़ में आता है। ठीक है जी। अगला प्रश्न है, चीन सीमा के पास लद्दाख में एक स्वतंत्र फील्ड यूनिट का कार्यभार संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी कौन बनी है? ऑप्शन ए है पद्मा बंदोपाध्याय, ऑप्शन बी है पुनीता अरोड़ा, ऑप्शन सी है माधुरी कानिटकर या ऑप्शन डी है गीता राणा। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी गीता राणा। तो आपको पता होना चाहिए चीन सीमा के पास लद्दाख में एक स्वतंत्र फील्ड यूनिट का कार्यभार संभालने वाली भारत की पहली महिला अधिकारी बनी है गीता राणा। सो कर्नल हैं ये और संवेदनशील इलाका है लद्दाख सेक्टर में एक स्वतंत्र यूनिट की कमान इनको दी गई है। अगला प्रश्न है, लामू द्वीप समूह किसके पूर्वी तट पर स्थित है? तो आपको बताना है कि लामू द्वीप समूह जो है ये किसके पूर्वी तट पर स्थित है। ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है केन्या, ऑप्शन सी है भारत या ऑप्शन डी है चीन। सो लामी जो है Archipelago is located on which of the eastern coast, आपको बताना है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है केन्या। सो लामू द्वीप जो है यह केन्या का पूर्व तट पर स्थित है और यह पूर्वी अफ्रीकी तट पर स्वाहिली कस्बों, अरबी में स्वाहिली का अर्थ होता है तट, के बीच सबसे पुरानी और सबसे अच्छी तरह से संरक्षित रहने वाली बस्तियों में से एक है। तो ये केन्या में है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? पहला ऑप्शन है केरल, दूसरा है आंध्र प्रदेश, तीसरा है तमिलनाडु और चौथा है ओडिशा। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी ओडिशा। सो आपको बताते चलें, संस्थागत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को प्रदान किया गया है। S C B A P P, जिसका अर्थ होता है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, को आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में अमूल्य योगदान एवं निस्वार्थ सेवा को पहचानने और सम्मानित करने के लिए प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। पुरस्कार में इक्यावन लाख का नगद पुरस्कार एवं संस्था का एक प्रमाण पत्र तथा एक व्यक्ति के मामले में पाँच लाख और एक प्रमाण पत्र शामिल होता है। अगला प्रश्न है, अक्षय ऊर्जा स्थापित क्षमता के संदर्भ में या संबंध में भारत का वैश्विक स्थान क्या है? ऑप्शन ए है चौथा, ऑप्शन बी है तीसरा, ऑप्शन सी है पांचवा या ऑप्शन डी है दूसरा। सो, अक्षय ऊर्जा के संबंध में बताना है। सो, इंडिया का जो रिन्यूएबल एनर्जी के जो कैपेसिटी है उसके लेवल पे इंडिया की क्या जो है रैंकिंग है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन ए यानी कि फोर्थ। आपको बताते चलें कि नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय वर्ष 2030 तक गैर जीवाश्म स्रोतों से स्थापित 500 गीगावाट बिजली क्षमता प्राप्त करने की दिशा में काम कर रहा है। भारत अक्षय ऊर्जा स्थापित क्षमता, बड़े हाइड्रो सहित पवन ऊर्जा क्षमता एवं सौर ऊर्जा क्षमता में विश्व स्तर पर चौथे स्थान पर है। जनवरी से अक्टूबर 2022 की अवधि के दौरान कुल 14.21 गीगावाट अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी क्षमता शामिल की गई, जबकि जनवरी से अक्टूबर 2021 की अवधि के दौरान 11.9 गीगावाट क्षमता शामिल की गई। सो करेक्ट आंसर जो है इसका ऑप्शन ए रहेगा। भारत जो है रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी जो इसकी इंस्टॉल की गई है वो वर्ल्ड में फोर्थ है। अगला प्रश्न है, नासा ने multi angle imager aerosols mission launch करने के लिए किस देश के साथ साझेदारी की है? ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है फ्रांस, ऑप्शन सी है जापान या ऑप्शन डी है इटली। सो आपको बताना है कि भारत ने जो है with which country the NASA apart partner to launch multi angle imager for aerosol mission. So इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि इटली के साथ। सो, इटली के साथ जो है हाल ही में multi angle imager aerosols mission जो है नासा ने जो है लॉन्च करने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, मंगोलिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह पश्चिम एशिया का एक स्थलरुद्ध देश है। ऑप्शन बी है यह दुनिया का सबसे कम आबादी वाला देश है। ऑप्शन सी है इसे अनंत नीले आकाश की भूमि, land of eternal blue sky के रूप में जाना जाता है। या ऑप्शन फोर है यह रूस के साथ नोडेमिक एलिफेंट अभ्यास आयोजित करता है। नीचे दिए गए कूट में से आपको सही उत्तर का चयन करना है। पहला ऑप्शन है एक तथा तीन, दूसरा है दो तथा तीन, तीसरा है तीन तथा चार और चौथा है एक तथा दो। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी दो तथा तीन। यह दुनिया का सबसे कम आबादी वाला देश है और दूसरा है इसे अनंत नीले आकाश की भूमि यानी कि land of eternal blue sky के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, हुक पत्र संदर्भित करता है। ऑप्शन ए है परिवार पहचान पत्र को, ऑप्शन बी है मतदाता पहचान पत्र को, ऑप्शन सी है भूमि शीर्षक विलेख को, या ऑप्शन डी है किसान क्रेडिट कार्ड को। सो आपको बताना है कि हुक पत्र जो है किसको संदर्भित करता है। हुक हक्कू पत्र जो है किससे संदर्भित है? फैमिली आइडेंटिटी कार्ड से, वोटर आइडेंटिटी कार्ड से, लैंड टाइटल डीड से या किसान क्रेडिट कार्ड से। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है option C land title deed से, यानी कि भूमि शीर्षक विलेख से। अब समझ लेते हैं, भारत के प्रधानमंत्री ने कर्नाटक में राज्य राजस्व विभाग द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में बंजारा लंबानी समुदाय, एक खानाबदोश अनुसूचित जनजाति समूह के पांच परिवारों को प्रतीकात्मक रूप से हुक पत्र जो है वितरित किए हैं। एक शीर्षक विलेख एक संपत्ति के स्वामित्व का दस्तावेज है और दस्तावेज का वाहक भूमि का मालिक है। शीर्षक विलेख मालिकों को दस्तावेजीकरण के साथ बैंक ऋण प्राप्त करने में सक्षम बनाता है। सरकार उन्हें जमीन खरीदने या बेचने का अधिकार भी देगी जिस पर शीर्षक विलेख दिए गए हैं। अगला प्रश्न है, श्री वेंकटेश्वर मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों पर जो है आपको विचार करना है। सो श्री सप्तकोश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। ऑप्शन ए है हरियाणा, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी है उत्तराखंड या ऑप्शन डी है गोवा। सो श्री सप्तकोश्वर मंदिर जो है ये आपका गोवा में पड़ता है। Option D is the correct answer. आइए समझ लेते हैं इसका एनालिसिस। श्री सप्तकोटेश्वर मंदिर यह गोवा में स्थित एक प्राचीन मंदिर है। सप्तकोटेश्वर लगभग बारहवीं शताब्दी के कदम्ब वंश के राजाओं के देवता रहे हैं। इस युग में मिले सिक्कों पर राजा जयकेशी के साथ साथ देवता के नाम का भी उल्लेख है। पुर्तगाली विजय के बाद वर्ष 1540 में न्यायिक जांच के वर्षों के दौरान एक बार फिर मंदिर के लिंग को हटा दिया गया। इसे नारायण शेवड़ी सुरवराव नाम के एक स्थानीय व्यक्ति द्वारा तस्करी कर लाया गया और लताम्बरसेम नामक स्थान पर ले जाया गया, जहां यह तीन साल तक रहा। वर्ष पंद्रह में इसे दीवार द्वीप के पास एक मंदिर में स्थापित कर दिया गया। मराठा राजा शिवाजी ने वर्ष सोलह में इस क्षेत्र पर विजय प्राप्त की। वर्ष सोलह में पुर्तगालियों के खिलाफ गोवा में अपने कई अभियानों में से एक पर वे पर एक पर उन्होंने नर्वे के में सप्तकोटेश्वर मंदिर के पुनर्निर्माण और लिंग को उसके उचित स्थान पर स्थापित करने का आदेश दिया।